कल्पना कीचिये, हमने एक साड़ी ली और इस साड़ी को कई कपड़ों के टुकड़ों में काट दिया अब प्रते कपड़े के टुकड़े से हमने एक नया परिधान बना लिया ऐसा ही कुछ खंडन में घटित होता है, जहां पर एक जीव परिपक्को होने पर खुद को छोटे-छोटे खंडों में बाट देता है जैसे स्पाइरोगायरा अब प्रते भाग एक नए व्यक्तिकर जीव में बढ़ेगा इसे कॉपी में नोट कर ले परन्तु ये सभी बहु कोशिकी जीवों के पारे में सत्य नहीं है क्यूंकि विशेश कोशिकाएं संगठित होकर उतक बनाती है और उतक अंगों में संगठित होते हैं जिससे नए जीव का कोशिका विभाजन द्वारा बनना नामुम्किन हो जाता है इसे भी कॉपी में लिख ले बहु कोशिकी जीवों में एक मूल रन्नीती यह है कि विभिन प्रकार की कोशिकाएं विशिष्ट कारे करती है इस समान प्रत्विरूप का अनुसरन करते हुए इस प्रकार के जीवों में जनन भी एक विशिष्ट कोशिका का कारे है इससे अपनी कॉपी में नोट कर ले लेकिन प्रश्ण यह है कि अगर जीव में खुद कोशिकाओं के इतने प्रकार होते हैं तो एक प्रकार की कोशिका से जनन करना कैसे संभव है इसका उत्तर यह है कि एक जीव में इस प्रकार की एक कोशिका होने चाहिए जो सही परिस्थितियों में वृद्धी करने योग्य हो तथा नई कोशिका बनाकर प्रिसार कर सके